हलो फ्रेंड्स आज हमने एक मल्टिपल फाइब्रोइड यूट्रस की सजरी करी है जिस पर यूट्रस के अंदर इतनी सारी गाठी थी कि आप देख सकते हैं आप एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा पूरी ग्यारा गाठे हमने बच्चेदाने के अंदर से दोरड़े निएल अब लोगों का एक बहुत बड़ा फाइब्रोण को लेकर मित है कि फाइब्रोइड किया है वडशेदानी की गांट है जो れक on इतनी इतनी दवाएं नहीं जाती आप फाइब्रोइब्स की शुरूआत है यह चोटे चोटे तो इसी तरीके से कोई गाट यहां से शुरू हुई थी फिर इतनी बढ़ी फिर इससे बढ़ी इससे बढ़ी इस तरीके से बढ़ती जाती है और आप देखेंगे यह गाट 10 cm के आसपास की बन चुकी है और इसके इसके लिए आप कभी भी यह ना सोचे कि कोई फाइब्रोइड दवाई से खीक हूप आएगा या महिना आने के बाद फाइब्रोइड चला जाएगा ऐसा नहीं है फाइब्रोइड की वजह से कई बार महिना जाता ही नहीं है यानि कि जो ओल्डेज लेडी जो होती है जो फ यानि कि महिना रुखिता ही नहीं है आपकी continuous bleeding चलती रहती है और अगर यह आगे तक चलता है तो कई बार में cancer बनने के संभावनाई भी होती है हालांकि बहुत कम होती है बहुत ही rare होती है बट फिर भी एक संभावना होती है और यह जब भी गाठी इतनी बड़ी होती जात है क्योंकि आपके शरीर से खून को प्राप्त करके यह सारी गाठे बड़ी होती है और जब आप एनेमिक हो जाते हैं आपके शरीर में खून का लेवल डाउन हो जाता है यह ग्लोबिन काफी कम हो जाता है तब आप हमारे पास आते हैं फिर हम बलड चड़ाते हैं और फिर स सब दूर्बीन से संभव है उपर से मातर तीन चार चेद के दुवारा इंस्ट्रुमेंट अंदर जाते हैं वाकि लेजर से और अच्छी एनर्जी सूर्स से यह ऑपरेशन परफॉर्म किये जाते हैं और सारा का सारा बाद में बच्चे दाने के रास्ते से यानि बजाएना से कट लगाकर एक रिबिन टेक्निक होती है जिसके तुरू हमें सारा टिशू बाहर निकाल लेते हैं तो एक बहुत सक्सेस्फुल सरजरी है दूर्बीन से संभव है एक से दू दिन के अंदर अस्पताल से चुटी हो जाती है किसी तरीके का कोई परहिज नहीं रहता है लेकि इसके अलाव आपको और भी कोई कॉशन होता आप हमारे यूट्यूब चैनल के निचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को लाइक नहीं किया है और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज अभी कर दीजे ताकि आगे भी आप अपके नमश्गर